सभी संगत को जय माता की। पितृपक्ष आने वाला है और अपने पितरों की सेवा हर कोई करता है जो पितरों को मानते हैं। तो पितृपक्ष में अपने पितरों की सेवा करिए। जिनको साधना करनी है वो पितृ साधना कर सकते हैं। पितृपक्ष के बाद जो नवरात्रि आएगी, शारदीय जो नवरात्रि है उसमें साधना करी जाती है माता रानी की, नवदुर्गा के नौ स्वरूपों की, और साथ ही साथ अपने पितरों को भी माता रानी के साथ एक ही जोत में आप वास करवा सकते हो। अलग से थान मकान बना करके आपको नहीं पूजना पड़ेगा। और अगर आप माई के साथ पितरों को नहीं चलाना चाहते हो, अलग से अपने पितरों को मनाना चाहते हो, तो जिन लोगों के घरों में थान नहीं है पितरों के, या फिर जिन्होंने अपने खेत में या फिर कहीं किसी प्लॉट वगैरह में उनको स्थान नहीं दे रखा है, वो लोग क्या कर सकते हैं। देखिए, वैसे तो घर के अंदर कभी भी पितरों के स्थान होने नहीं चाहिए, परंतु अगर आप पितरों की समस्या से बहुत ज़्यादा परेशान हो और आपके पितरों की हाजिरी आपके ऊपर आती थी और अब रुक गई है, या फिर आप पितरों की हाजिरी लेना चाहते हो, तो आप घर में स्थान दे सकते हो। और घर में स्थान दे करके आपको नित्य प्रति उनका पूजन करना पड़ता है। अब जो लोग स्थान नहीं देते हैं उनके नाम का आप जो उनके पंच वस्त्र होते हैं, उनके नाम का जो आ, सामान होता है वो आप रख सकते हो। पितृ कौन होते हैं सबसे पहले ये जान लेते हैं। पितरों का तो सभी को पता है, जो दुर्घटना में एक्सीडेंटल मौत होती है या फिर आत्महत्या या फिर हत्या, इस तरह की जो उम्र पूरी करके नहीं जाते, जवान उम्र में ही जिनका निधन हो जाता है, वो पितृ बनते हैं हमारे परिवार के लोग। और उत्पित्र होते हैं जो तीन वर्ष से ऊपर की उम्र का होता है, तकरीबन तकरीबन दस साल तक की उम्र का जो होता है वो उत्पितर बनता है। तो पितृ और उत्पितर दोनों ही हमारे जीवन में महत्व रखते हैं। जिनके यहाँ उत्पितर होते हैं वो भी इतना ही प्रभाव डालते हैं हमारे जीवन पे, क्योंकि ये देव मानुष कहे जाते हैं, क्योंकि ये इनमें देव के बराबर शक्ति होती है और ये शरीर पर हाजिरी भी लेते हैं, सवारियां भी लेते हैं। और बहुत सारे हम पहले भी बोल चुके हैं वीडियो में, अब भी बोल रहे हैं कि तकरीबन तकरीबन नब्बे प्रतिशत, नब्बे से भी पचानवे प्रतिशत लोगों के सिर पे तो प्रेत ही खेलते हैं। जो ये बोलते हैं ना हमारे ऊपर माता काली आती है, हमारे ऊपर मसानी माता आ गई, हमारे ऊपर ये स्टार्टिंग में जब तक आपने गुरु धारण करके कोई शक्ति अपने सिर सेवा करके नहीं साथ में लगाई होती है अपने पितरों के, प्रेतों के, तो आपके ऊपर 99% की बात करेंगे कि पितर ही खेलते हैं। लोग जगह जगह जीवा निकाल करके खड़े हो जाते हैं, मेरे में काली आ रही है, मेरे में दुर्गा आ रही है, मेरे में दक्षिणेश्वरी आ रही है, मेरे में काली घाट वाली आ रही है, कोई कहता है मेरे में खादराबाद की कालका आ गई, कोई कुछ कोई कुछ, अलग अलग जीवा निकाल करके प्रेत भी रूप बदल करके आते हैं। तो ये एक समझने का विषय होता है। इनके कुछ सिम्टम पहले भी बहुत सारे वीडियो प्रेत पितरों के ऊपर बना चुके हैं, उसमें हम बता चुके हैं, वीडियो चैनल पर आपको मिल जाएंगी, तो सर्च कर लेना। जिन लोगों को इनकी साधना करनी है, पितरों की साधना के लिए वो क्या करें। पितरों की साधना के लिए वैसे तो आपको किसी मंत्र की आवश्यकता है नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अगर आपको उनका नाम पता है, नाम भी नहीं पता है मेरे पितृदेव, उनके नाम का निमित्त आपको सिर्फ कुछ कर्म करना है, उनका भोग प्रसाद इत्यादि निकालना है, उनके वस्त्र आदि निकालने हैं और अमावस्या के अमावस्या आप उनकी सेवा कर सकते हो। अगर आप अमावस्या पे सेवा नहीं कर सकते तो ग्यारह दिन की सेवा उनकी उठा सकते हो कि अंतिम दिन आपका अमावस का पड़ रहा हो, ग्यारहवां दिन, उस दिन आप किसी पंडित को बुला करके हवन इत्यादि करवा करके अपने पितरों को शुद्ध करवा करके उनके नाम का भोजन इत्यादि पंडित को करवाएं, वस्त्र आदि दान करें, तो आपके पितर आपके साथ साथ चलने लग जाते हैं, आप पर कृपा भी करने लग जाते हैं। अगर आप उनकी तिथि जानते हो, यानी कि जैसे द्वादशी, त्रयोदशी, चौदस, इन तिथियों पे जो लोग मरते हैं उनकी तिथियां होती हैं, वो पितर बनते हैं। और इसी तिथि के दिन अगर आप अगर आपको ये पता है कि वो अंधेर पक्ष की है या फिर शुक्ल पक्ष की है और उस तिथि का पता है, तो उस दिन हवन जरूर करवाएं। उस दिन उनके निमित्त कोई भी आप घर में भोग प्रसाद लगा करके अंगियारी पे भी भोग दे सकते हो, उनके नाम का प्रसाद भी बांट सकते हो अगर आपको तिथि मालूम है तो। अगर तिथि नहीं जानते हो और आपके सिर पे सवारी भी लेकर नहीं आते, अगर सवारी लेके आते हैं बोलते नहीं हैं, तो आप क्या कर सकते हो, आप अमावस्या को उनकी सेवा कर सकते हो। अमावस्या वाले दिन खीर बना करके आप जैसे पांच पत्तों पे उनका भोजन निकाल सकते हो, पंचबली जिसको कहा जाता है। तकरीबन तकरीबन आमतौर पे अमावस्या के दिन ये किया ही जाता है कि अंगियारी पे भोल डा, भोग डालने के बाद जैसे ढाक के पत्ते होते हैं, पीपल के पत्ते होते हैं, उन पत्तों के आप ऊपर आप जैसे चींटियों के लिए भोजन रख सकते हो, गऊ के लिए रख सकते हो, कुत्ते के लिए रख सकते हो। इस प्रकार से ये पंचबली यानी कि पांच पत्तों पर आपको भोजन निकालना होता है अलग अलग से, जब भी आप पितरों के निमित्त कोई कार्य करते हो तो। इससे क्या होता है, आपके पितर प्रसन्न रहते हैं। और जब भी आप भोजन घर में बनता है तो सबसे पहले उनका स्मरण करके ही आप भोजन ग्रहण करें, क्योंकि वो आपके घर के मुखिया होते हैं। तो जिन लोगों को अपने पितृ प्रसन्न करने हैं उनकी साधना करें, ग्यारह दिन की उनकी सेवा करें। जिनके गुरु रुष्ट हैं, जिनको ये है कि हमने गुरु भी धारण कर रखे हैं परंतु उनके गुरु इस दुनिया में नहीं है, वो अपने गुरु के नाम से उनके निमित्त सेवा कर सकते हैं। अगर आप उन्हीं गुरु को, क्योंकि गुरु कभी किसी के मरते नहीं हैं, वो केवल शरीर त्यागते हैं परंतु सूक्ष्म रूप में फिर भी आपके साथ रहते हैं, स्वप्न के माध्यम से या फिर आपके शरीर में हाजिरी लेकर के वो हमेशा आपका साथ दे, देते हैं, क्योंकि ये हमारे करे हुए अनुभव हैं। जब गुरु नहीं होते हैं तो उन गुरु की साधना भी करी जाती है, तो वो प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से आपको हमेशा ही गाइड करते रहते हैं। तो इसी प्रकार से पितरों की सेवा भी करी जाती है और इसमें कुछ खास नियम की ज़रूरत नहीं होती, बस आपका गुरुमुख होना ज़रूरी होता है। आप गुरुमुख हो तो आप ज़रूर पितृ साधना में सफल हो सकते हो। और अगर आप गुरुमुख नहीं हो, आपने गुरु धारण नहीं कर सकता कर रखा है और आप पितरों की सेवा करना चाहते हो तो केवल सेवा करिए उनकी। आप हर अमावस्या के दिन या फिर अंधेर पक्ष में, कृष्ण पक्ष के जो पंद्रह दिन होते हैं अमावस्या तक, ग्यारह दिन देख करके आप डेली घर में होम भी कर सकते हैं घी और गुड़ की।
घी और गुड़ की होम, कपूर की होम अपने घर में डेली आप दे सकते हो। और हमने बताया भी है कि पंचमेवा को पीस करके उसमें कुछ अगरबत्ती, चार पांच अगरबत्ती का जो मसाला होता है वो उसमें मिक्स करके आप अंगियारी पे अपने घर में भी होम दे सकते हो। ये गुरु की, पितरों की, ये जितने भी देव योनि के जो पुरुष पितृ रूप में है, देव रूप में है, गुरु रूप में है, उनके लिए ये होम बनती है। अंगियारी पे ये अपने घर में डेली देने से इससे नकारात्मक जो शक्तियाँ घर में वास करती हैं वो घर से बाहर चली जाती हैं और हमारे पितृ जो हैं शुद्धि में आ जाते हैं। अब कई लोग ये कह देते हैं कि पितरों का बंधन कर रखा है, हमारे पितृ बंधन में है। कोई भी आपके पितरों का बंधन नहीं कर सकता। ये वो शक्ति है जो बहुत ही शक्तिशाली होती है। ये बंधन स्वयं ही लगाते हैं। कब लगाते हैं? जब आप इनको भूल जाते हो। अब जो देवी भक्त होते हैं ना, वो देवी देवी के पीछे भागते हैं। देवी की जोत जगा ली, देवी के व्रत कर लिए, देवी के कीर्तन कर लिए, देवी के जागरण कर लिए, देवी के निमित्त कुछ ना कुछ करते ही रहते हैं। परंतु एक गलती उनसे होती है कि देवी के पीछे भागते हैं, पितरों को नहीं मनाते और फिर कह देते हैं कि हमें देवी की कृपा नहीं मिलती, हमारे ऊपर देवी प्रसन्न नहीं है। इसीलिए प्रसन्न नहीं होती क्योंकि आप अपने जो पितृ होते हैं, जो आपसे पहले उन देवियों को पूज चुके हैं, उनके आशीर्वाद से आपके घर में पैदा हो चुके हैं और किसी न किसी कारणवश वो इस संसार से जा चुके हैं, अपने भौतिक शरीर को त्याग चुके हैं। तो वो भी देवी के उतने ही आशीर्वाद से उत्पन्न हुए हैं, उनके उतने ही भक्त होते हैं। अगर आप देवी के भक्त हो, प्रसन्न करना चाहते हो, सर्वप्रथम अपने घर के पितरों को मनाएं। अगर आपके पितृ मान जाते हैं, पितरों की शुद्धि हो जाती है, शांति हो जाती है, तो आप कोई भी सिद्धि साधना करते हो, आपको बहुत जल्दी इसमें सफलता मिलने लग जाती है। तो ये थी जानकारी पितरों की सेवा साधना के बारे में। अन्य नई जानकारियों के लिए चैनल से जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जानकारी अच्छी लगती है तो लाइक कर दिया करें। मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए सभी को जय माता की।